नमस्कार दोस्तों, रोहित है। आज का जो टॉपिक है मतलब बेहतरीन टॉपिक है और मेरे हृदय के भी बहुत करीब है, क्योंकि जब हम कॉलेज में थे तो ये Gandhian Ideology और Gandhian philosophy मेरा एक इलेक्टिव सब्जेक्ट रहा है। जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के लोग हैं वो समझ पाएंगे कि वहाँ पर एक इलेक्टिव का प्रावधान होता है। तो इसको हम लोग आज बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। सबसे महत्वपूर्ण ये है कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप BPSC का प्रश्न पत्र देखेंगे तो आप पाएंगे कि Gandhian Ideology से मिनिमम एक क्वेश्चन तो 38 नंबर का वो पूछेगा ही, कहीं ना कहीं से घुमा के पूछ लेगा। अगर आप यूपीएससी दे रहे हैं तब तो फिर इथिक्स वाला पेपर में आपके पास कोई विकल्प ही नहीं है। तो Gandhian Ideology को अगर आप समझ के नहीं पढ़ेंगे, if you will not understand the Gandhian ideology, तो आप जो आंसर लिखेंगे वो रटाफिकेशन होगा और वो आंसर बहुत ही आपका हॉलो साउंड होगा, बहुत खोखला साउंड होगा। पर अगर आप Gandhian Ideology को समझ लेंगे तो Gandhian Ideology को समझ लेंगे तो कोई भी गांधी जी पर उत्तर आएगा, आप उसको ऐसे में लिख सकते हैं, कहीं भी लिख सकते हैं और बहुत ही शानदार आप लिख सकते हैं। आज जो हम वीडियो बना रहे हैं उसका सोर्स मेरा क्या है, गांधी जी की एक किताब है my experiment with the truth, उसको प्लीज जरूर पढ़िएगा। आप गांधी जी का कितना भी विरोध कर रहे हो, हो सकता है आप गोडसे समर्थक हो, हमें कोई मतलब नहीं है, पर एग्जाम में तो गांधी जी की जयकारा लगाना ही पड़ेगा, Trusteeship Model में तो गांधी जी का जय करना ही पड़ेगा, एग्जाम के लिए तो नंबर लिखना है, भले आप मन में कुछ भी मान लीजिए, पर गांधी जी का जयकारा करना पड़ेगा अगर एसडीएम और डीएसपी बनना है तो। एक इनकी किताब है my experiment with the truth, तो हम जो आज आपको इनका थ्योरी बताएंगे वो इसी किताब से बताएंगे। अगर आप ट्रूथ की बात करेंगे तो ट्रूथ क्या है? ट्रूथ मतलब गांधी जी के लिए भगवान है, अल्लाह है, सब कुछ है। अब हम लोग पहले Gandhian Ideology को समझेंगे। देखिए Trusteeship Model थोड़ा सा कठिन है, अगर आप समझ जाएंगे तो आपके लिए चवन्नी भर का चीज़ है, नहीं तो आप रटते रह जाइएगा और Trusteeship Model पे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, Gandhian Ideology पर आएगा ही आएगा। Let us start. Gandhian ideology है क्या? What is the Gandhian ideology? Gandhian ideology को सिंपल ये समझिए कि गांधी जी क्या करते हैं। गांधी जी बोलते हैं कि गांधी जी के बारे में आपको यह पता होना चाहिए कि गांधी जी बहुत ही रिलीजियस व्यक्ति है, बहुत धार्मिक आदमी है। ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने भगवत गीता पढ़ा है, कुरान पढ़ा है, बाइबल पढ़ा है, सारी ग्रंथ को पढ़ा है इन्होंने। जब रिलीजियस व्यक्ति हैं तो गांधी जी क्या मानते हैं? गांधी जी मानते हैं कि एक भगवान है, एक अल्लाह है, एक जीसू है। ये जो भगवान है ये क्या है? ये भगवान ममता का सागर है, सारा चीज इसके पास सुपरलेटिव डिग्री में है, ममता का सागर है, ज्ञान का भंडार है। ये जो भगवान है ये न्यायी है। सुप्रीम कोर्ट से न्याय नहीं मिलता है तो लोग क्या बोलता है कि ठीक है यहां पे तुम केस जीत के भगवान न्याय करेगा। मतलब भगवान क्या है? सारा चीज का सुपरलेटिव है, न्याय करता है। भगवान क्या है? ज्ञान का सागर है। भगवान क्या है?
करुणा का सागर है, भगवान में करुणा भरा हुआ है। भगवान में क्या है? भगवान में दया का प्रचंडतम रूप है, दयावान है भगवान। भगवान क्या है? भगवान सर्वव्यापी है, भगवान हर जगह प्रेजेंट हैं, भगवान हर जगह हैं। ठीक है, भगवान सर्वव्यापी मतलब जितने भी चीज है भगवान उसके सुपरलेटिव डिग्री हैं। किसका मानना है? गांधी जी का मानना है। गांधी जी का यह मानना है कि जो मनुष्य है, हम हैं, आप हैं, ये किसका एक्सटेंशन? अच्छा, मानते हैं कि अगर कोई एक लड़का पैदा हुआ घर में आपका, तो आप क्या बोलते हैं कि इसका आंख जो है इसके पापा से मैच करता है, इसका जो नाक है मम्मी पर गया है, ठीक है, क्यों गया है? दिस बच्चा, दिस किड, दिस जो बच्चा है, it is extension of his father. पिताजी का डीएनए गया, मम्मी का डीएनए गया, इसलिए उसका एक्सटेंशन है, इसलिए उसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर लिए हुए है। एग्रीड, यस और नो? गांधी जी क्या कहते हैं? हम आप धरती पे जितने भी लोग हैं, Gandhian Ideology कहता है कि हम किसके एक्सटेंशन हैं? हम भगवान के एक्सटेंशन हैं। जब हम भगवान के एक्सटेंशन है तो भगवान में क्या है? दया है, करुणा है, ममता है, ज्ञान है, सर्वव्यापी है, सर्वशक्तिमान है, वो सब चीज भगवान है। जब भगवान के हम एक्सटेंशन है तो ये सब कैरेक्टरिस्टिक हम में है कि नहीं है? मम्मी और पापा का फीचर लिए कि नहीं? चूंकि हम भगवान के एक्सटेंशन हैं तो जो भी बच्चा पैदा होता है उसमें दया होता है, उसमें करुणा होता है, वह बच्चा ज्ञानी होता है, वह व्यक-, वह बच्चा अच्छा इंसान होता है, वह बच्चा सर्वज्ञ है। बच्चा को आप उसका आंख खोल दीजिए ना तो वह सब चीज पढ़ सकता है। तो चूंकि वह भगवान का एक्सटेंशन है, भगवान का डीएनए उसमें है, भगवान का एक्सटेंशन है, तो उसमें सारे पॉजिटिव गुण भरे हुए हैं। पर आपके जहन में आएगा कि जब सब चीज उसमें भरे हुए हैं तो हमारे और आपके में क्या है? क्रोध है। हमारे और आपके में क्या है? घृणा है। हमारे और आपके में क्या है? जलन है। एक लड़की को देखिए, दूसरा लड़की मिल गई मॉल में, सुंदर है, डाह से मर जाएगी कि उसका फिगर अच्छा है, मुंह अच्छा है, नाक अच्छा है, ये है वो है, क्या है? जलन है। क्या है? डाह है। क्या है? घृणा है, वैमनस्यता है। अगर आप एसडीएम बन गए तो आपका रिश्तेदार गोतिया भाई मर जाएगा कि बाप रे बाप, अब तो हमसे बहुत आगे निकल गया। क्या है? जलन है। पर पर वो पैदा हुआ था क्या ये सब क्वालिटी के साथ? नहीं पैदा हुआ था, वो तो इस क्वालिटी के साथ पैदा हुआ था। तो आपके जहन में पहला प्रश्न उठना चाहिए कि ये क्वालिटी उसमें आया कैसे? ये जो क्वालिटी है वो समाज से उठाता है। ये गांधी जी कहते हैं कि वो समाज से उठाता है। वो इस क्वालिटी कहां से उठाता है? उसकी परवरिश ऐसी है कि उठाता है। माँ बाप जलन वाला है तो बेटा मैं दे दिया, जल, उसको जलनियाह बना दिया, है ना। कहां से उठा रहा है? उसकी सोसाइटल अपब्रिंगिंग पर है, उसका दोस्त यार कैसा है इस पर निर्भर करता है, वहां से ये सब क्वालिटी को उठाता है। पर अंदर क्या है? अंदर में सारा पॉजिटिव क्वालिटी है। ये जो धूल गर्दा डस्ट जमा हुआ है ये समाज ने दिया है, समाज की कुरीतियों के कारण उसमें हुआ है। वो उसमें पहले बचपन से था नहीं, इसलिए कहा जाता है बच्चा जो बोलता है वो सच बोलता है, भगवान का रूप है। समझ रहे हैं ना कि मतलब Gandhian Ideology को आप यूज कर लेते हैं, आपको पता भी नहीं चलता है भगवान का रूप है। जब भगवान का रूप है तो भगवान में सब चीज अच्छा चीज है, भगवान झूठ नहीं बोलता है तो बच्चा झूठ नहीं बोलता। हम आप क्या बोलते हैं, खाली दिन में चौबीस घंटा झूठ बोलते हैं। अब जैसे देखिए, अगर कोई लड़की लाइब्रेरी में बैठी हुई है, ठीक है, जब लाइब्रेरी में बैठी हुई है, अब जाकर आप दस लड़का उससे पूछ रहा है कि वो लड़की कैसी थी, जब शुरू में थी तो उसमें घमंड नहीं था, ईगो नहीं था, एटीट्यूड नहीं था। पर क्या हुआ, लड़का एक सा है, मैडम आपका ऑप्शनल क्या है, लड़का उधर से वाई अप्रोच किया, आपका ऑप्शनल क्या है। अब ऑप्शनल करने से काम बनता है। लड़की में क्या पहले था, ईगो था नहीं था, एटीट्यूड था नहीं था, तुम ऑप्शनल पूछ पूछ के उसको मैं ईगो और एटीट्यूड भर दिए। कहां से ईगो और एटीट्यूड लेके आई? समाज से लेकर आ गई एटीट्यूड। अब अपना टेंट्रम्स तुम पे थ्रो कर रही है, अब तुम झटका खा रहे हो कि बड़ा इसमें टेंट्रम्स, अरे तुमने दिया, समाज ने दिया उसको टेंट्रम्स, है ना। अब ध्यान से देखिए, गांधी जी कहते हैं कि ये सब चीज तो है, ये धूल गर्दा तो उस पर जमा हुआ है, पर गांधी जी क्या कहते हैं कि ये जो धूल गर्दा जो समाज की कुरीतियां हैं, इस अगर घर में ये आपका टेबल है, दिवाली में आप क्या किए होंगे, इस पर धूल गर्दा जम गया है पंखा पर, तो आप क्या किए, साफ किए। जब साफ किए तो पंखा क्या हो गया, ताजा हो गया। गांधी जी कहते हैं कि इस गंदगी को साफ करने की जरूरत है, ये जो धूल गर्दा जम गया है इस मनुष्य के आत्मा पर, उसको साफ करने की जरूरत है। अब कैसे साफ करिएगा? अच्छा, हम एग्जाम में आप बैठे हुए हैं, जब एग्जाम में आप बैठे हुए हैं तो आप क्या क्वेश्चन मिलता है, एकदम माथा पटकते हैं और बोलते हैं कि हे भगवान, अगर सड़सठवीं BPSC अब पास करा दिए ना, मन मन में आप बोल रहे हैं, एकदम पटना वाला हनुमान जी मंदिर पर एक किलो लड्डू चढ़ाएंगे। क्यों आप बोले? किसको आप बोले? आप अपने आत्मा को बोल रहे हैं, कंशियंस को बोल रहे हैं। क्यों आत्मा को बोल रहे हैं? आपको बोल रहा है कि अगर हम आत्मा को बोलेंगे तो भगवान जी के पास पहुंच जाएगा। कैसे आपको पता है कि भगवान जी के पास पहुंच जाएगा? क्योंकि ये जो आत्मा है भगवान का एक्सटेंशन है। आपको पता है, आपने Gandhian philosophy को यूज कर लिया, आपको पता भी नहीं था, ठीक है। अब आप गरीब रोड पर जा रहा है, आपसे साइड ले लिया, साइड ले लिया, आप गाड़ी रोके, फॉर्चूनर रोके, गाड़ी से उतरे, उसको दस थप्पड़ मार दिए। वो गरीब आपसे मुकाबला कर सकता है? नहीं कर सकता है। पर गरीब जो है एक बार दोनों हाथ उठाता है, बोलता है हे भगवान, हम तो इससे बराबरी नहीं कर सकते हैं, हम तो इससे लड़ाई नहीं कर सकते हैं, पर इसका न्याय तुम देना। किसको बोलता है? अपने आत्मा को बोलता है। और आप देखिएगा कि अगला पर जाके आज ना कल उसको हर्जाना भरना है, गाड़ी एक्सीडेंट करेगा, मरेगा। गरीब का है कहीं जाएगा, रोआ टूटी है गरीब के तो पड़बे करी, है ना, सुने होंगे गाना। तो किसको बोला? अपने अंतरात्मा को बोला कि हे हे सुप्रीम कोर्ट, इस देश का सुप्रीम कोर्ट पर हमको भरोसा नहीं है, तुम्हारे न्याय पर भरोसा है, तुम्हारे हमको बुक पर भरोसा है, तुम न्याय करना। किसको बोला? अपने अंदर आत्मा को बोला। क्यों बोला? उसको पता है कि जो आत्मा है भगवान का एक्सटेंशन है, मैं आत्मा को बोलेंगे रोके तो पहुंच जाएगा। यही Gandhian philosophy है, यही Gandhian Ideology है, यही गांधी जी कहते हैं कि हर मनुष्य अच्छा आदमी है। अब ये धूल गर्दा जम गया है तो गांधी जी बोलेंगे इस धूल गर्दा का सफाई करना है। कैसे सफाई करेंगे? गांधी जी बोलेंगे कि गांधी जी बोलेंगे हृदय परिवर्तन इसका इलाज है। कैसे हृदय हृदय परिवर्तन इलाज है? Gandhian Ideology को पढ़िए, मतलब बेहतरीन आइडियोलॉजी है। Gandhian Ideology को आप पढ़िए, गांधी जी से मोहब्बत नहीं हो गया तो आप मेरा नाम बदल दीजिएगा। गांधी जी क्या कहते हैं? हृदय परिवर्तन करिए। कैसे हृदय परिवर्तन होगा? अब जैसे देखिए, ये अंग्रेजी हुकूमत था, भगवान और ये हम लोग हैं, इंडियन हैं। गांधी जी क्या कह रहे हैं? अंग्रेज किसका है एक्सटेंशन? वो लोग क्रिश्चियन है तो भगवान यीशु का एक्सटेंशन है, अंग्रेज भगवान यीशु का एक्सटेंशन है। भगवान जो जीसस हैं वो क्या हैं? दयावान हैं, करुणावान हैं, न्यायी हैं। अंग्रेज क्या कर रहा है? हम पर एट्रोसाइट कर रहा है, हम पर क्या कर रहा है? जुल्म ढा रहा है। गांधी जी क्या कह रहे हैं? हम इसका हृदय परिवर्तन करेंगे। इसके अंदर क्या है? सच्चाई है, पर धूल गर्दा जमा हुआ है। तो गांधी जी क्या कह रहे हैं कि हम इसका हृदय परिवर्तन करेंगे। कैसे हृदय परिवर्तन करेंगे? अपने आप को कष्ट देंगे। जब अपने आप को कष्ट देंगे तो क्या होगा? ये मेरे कष्ट को देखेगा। जब मेरे कष्ट को देखेगा तो इसके हृदय जो अंदर आत्मा में, जो आत्मा में जो कंसेंस है, जमीर है, उसको धक्का लगेगा। जब धक्का लगेगा तो इसका करुणा जाग जाएगा। जब करुणा जाग जाएगा तो भारत छोड़ के चला जाएगा। यही गांधीयन टूल है और ये जो हृदय परिवर्तन का टूल है, इसी टूल को आप सत्याग्रह बोलते हैं। गांधी जी का जो पूरा टूल है वो अहिंसा पर बेस्ड है। क्यों? गांधी जी बोलते हैं कि भगवान न्यायी है और भगवान न्यायी है तो इसीलिए गांधी जी का यह मानना है कि इसका हृदय परिवर्तन किया जा सकता है। गांधी जी कैपिटल पनिशमेंट के फेवर, फेवर में होंगे कि विरोध में होंगे? गांधी जी कहते हैं कि मनुष्य को आप नहीं किल करिए, फांसी मत दीजिए। क्यों नहीं दीजिए? वो भगवान का रूप है। जब भगवान का रूप है तो भगवान को आप फांसी कैसे देंगे? जब भगवान का रूप में है तो उसमें दया है, करुणा है, ज्ञानी है, सब कुछ है। उसमें धूल और गर्दा समाज के कारण हो गया है। जब धूल और गर्दा समाज के कारण ये क्रोध, घृणा, डाह आ गया है, इसके लिए उसका हृदय परिवर्तन कर दीजिए। और इसीलिए अपना जो जस्टिस सिस्टम, डिलीवरी सिस्टम है, वो, वो जो वो रिवेंजफुल जस्टिस सिस्टम नहीं है। हम लोग फांसी पर बिलीव नहीं करते हैं, हम लोग का रिवेंजफुल नहीं है, हम लोग का रिफॉर्मेटिव जस्टिस सिस्टम है। इसीलिए हम लोग क्या बोल देते हैं कि लाइफ इंप्रिजनमेंट कर दीजिए पर फांसी मत दीजिए। क्यों? Gandhian Ideology है इसके पीछे, यही कारण है, यही गांधी जी का टूल है। अब हम आपको जनरल बता दिए, अब आप समझिए Gandhian Ideology Trusteeship Model क्या है। अब देखिए गांधी जी कह रहे हैं कि ये समाज का टोटल वेल्थ है, जिसको आप जीडीपी कहते हैं, यही वेल्थ है। मानते हैं देश का जीडीपी ये है। इस जीडीपी पर किसका अधिकार है? बड़े-बड़े उद्योगपतियों का अधिकार है, बड़े-बड़े पूंजीपति का अधिकार है। अच्छा, आप ये देखिए कि जब आप किसी को बोलते हैं कि अंबानी अदानी की सरकार है तो एक टैबू है। आपने कभी किसी को सुना कोई बोला टाटा बिरला की सरकार है? लोग इसको टैबू नहीं मानता है। आपने कभी सुना लोग बोलता कि विप्रो की सरकार है? नहीं है। क्यों? विप्रो, टाटा, ये सब क्या हैं? उद्योगपति हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट हैं। अंबानी, अडानी क्या है? ये बिजनेसमैन है। दोनों में अंतर को आप समझिएगा। इंडस्ट्रियलिस्ट क्या करता है? वो उद्योग लगाएगा। इंडस्ट्रियलिस्ट क्या करेगा? वो अपने लिए एंटीलिया नहीं बनाएगा। आपने रतन टाटा को देखा है, वो नैनो बनाएंगे, ठीक है। ये भी हम ये नहीं बोल रहे कि ये गलत काम करते हैं, पर यह है कि ये उद्योगपति है, ये बिजनेसमैन है, इनके लिए अपना सुख, अपना वेल्थ बहुत मैटर करता है। इन लोग के लिए समाज का सुख, समाज का चीज बहुत मैटर करता है। अब देखिए गांधी जी का Trusteeship Model क्या है, सिंपल सा समझ लीजिए, काम आपका बन गया। गांधी जी का ट्रस्टीशिप का सिद्धांत ये कहता है कि ये जितना समाज का वेल्थ है ये किसका वेल्थ है? भगवान का वेल्थ है, है ना? ऑब्वियसली भगवान का वेल्थ है। गांधी जी भगवान को मानते हो, तो पूरा ये जो समाज का जो जीडीपी तुम सारा रिसोर्स बोलते हो किसका है? भगवान का है। भगवान मानते हैं कि हम लोग को सौ आदमी धरती पर है, तो भगवान के हम लोग क्या हैं? एक्सटेंशन है, भगवान के वंशज हैं। तो भगवान क्या करेगा? वो सब वेल्थ को बराबर भाग में बांटेगा कि किसी को ज्यादा किसी को कम बांटेगा? बराबर भाग में बांटेगा। क्यों? भगवान न्यायी है, वो न्याय करेगा। पर अभी क्या है, ज्यादा दस परसेंट आदमी के पास नब्बे प्रतिशत का वेल्थ है और बाकी जो नब्बे प्रतिशत लोग हैं उसके पास दस परसेंट का वेल्थ है। इसका मतलब समाज में क्या है? इनइक्वलिटी है। यही तो है समाज में इनइक्वलिटी है। भगवान इनइक्वलिटी करेगा क्या? भगवान इनइक्वलिटी नहीं करेगा क्योंकि वो न्यायी है। तो भगवान क्या समाज चाहता था? भगवान इगैलिटेरियन समाज चाहता था, पर समाज इगैलिटेरियन नहीं है, बराबर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि कुछ लोगों के पास पूंजी है। गांधी जी कहते हैं कि ये जो पूंजी है ये सबका है, समाज का है, भगवान का है। गांधी जी कहते हैं कि ये आपका टोटल पूंजी है, आपका जितना खर्च हो सकता है उसको आप रख लीजिए। मानते हैं कि हम बोलते हैं कि अजीम प्रेम जी हैं, आपका सालाना खर्च कितना है? तो बोलेंगे कि सौ करोड़ रुपया है। तो गांधी जी कहते हैं आप सौ करोड़ रुपया अपना रख लीजिए। ये जो बाकी जो पैसा है आपका, मानते हैं कि टोटल एक हजार करोड़ का विप्रो का टोटल पूंजी है, तो ये जो नौ सौ करोड़ रुपया है अभी किसके पास है? अजीम प्रेम जी के पास है। गांधी जी कहते हैं कि ये जो नौ सौ करोड़ रुपया है ये समाज का रुपया है। क्यों? भगवान का रुपया है। इस नौ सौ करोड़ का आप क्या करिए, जो आपका वर्कर काम करता है उसमें बांट दीजिए। इस सौ का नौ सौ करोड़ का क्या करिए, इस नौ सौ करोड़ करोड़ का अस्पताल बनाइए। इस नौ सौ करोड़ का आप देखते होंगे कि देश का सबसे बड़ा कैंसर संस्थान कौन है जी? टाटा बनाता है। देश का सबसे बड़ा इंजीनियरिंग कॉलेज कौन है? अगर आप सोचते हैं कि आईआईटी है तो गलत है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस है, जिसको पहले क्या कहते थे? टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कहते थे। कौन बनाया? टाटा बनाया। आप जितने धर्मशाला जाकर देखिए, या तो बिरला का बनाया हुआ है, टाटा का बनाया हुआ है। ये सब क्या है? Gandhian philosophy पर काम कर रहे हैं। ये क्या कह रहा है कि नौ सौ करोड़ रुपया को समाज में बांट दीजिए, आप इसके अमानतदार हैं। देखिए गांधी जी के एक्सपेरिमेंट में ट्रूथ में गांधी जी दो शब्द का यूज करते हैं। एक गांधी जी जागीर का वर्ड का इस्तेमाल करेंगे और एक अमानत का इस्तेमाल करेंगे। हम बोलते हैं ये मेरा जागीर है, मतलब मेरा बपौती है, हम इसके ऑनर हैं। अमानत का मतलब हम इसके ट्रस्टी हैं, हम नहीं हैं, हम बस इसके संरक्षक हैं और कुछ नहीं है। गांधी जी कहते हैं कि जितनी आपकी जरूरत है आप स्वेच्छा से अपना पैसा निकाल लीजिए और अपने स्वेच्छा से पैसा निकालने के बाद जो रिमेनिंग पैसा है उसको समाज में दे दीजिए, समाज के उत्थान में लगा दीजिए। पर कोई उद्योगपति ऐसा करेगा क्या? नहीं करेगा। गांधी जी क्या कहेंगे, इसका हृदय परिवर्तन कर दो। ये जो उद्योगपति है कैसा आदमी है, यहां पर लिखेंगे ये ओहो, ये जो उद्योगपति है कैसा आदमी है? ये उद्योगपति भगवान का एक्सटेंशन है। जब भगवान का एक्सटेंशन है तो इसमें क्या है? करुणा है, दया है, सब कुछ है। गांधी जी क्या कह रहे हैं कि इस पैसे को तुम बांट दो, ये इसके तुम ट्रस्टी हो, तो गांधी जी इसको बोलेंगे इसका हृदय परिवर्तन करिए। कैसे हृदय परिवर्तन करिए? इसके फैक्ट्री के सामने जाकर सत्याग्रह कर लीजिए, इसके फैक्ट्री के सामने आप भूख हड़ताल पर बैठ जाइए। जब भूख हड़ताल पर बैठेंगे और अपना एकदम हक के लिए लड़ाई करने लगेंगे तो इसके अंदर की अंतरात्मा जग जाएगी, दया जग जाएगी, करुणा जग जाएगी। जब करुणा जग जाएगी तो इसको अपना गलती का एहसास हो जाएगा और ये जो पैसा है इसको Trusteeship Model के तहत समाज कल्याण में लगा देगा। अब यही है Gandhian Ideology, यही है Gandhian philosophy. अब आप देखिए, अगर ये जो 900 करोड़ रुपया है, अगर इस 900 करोड़ रुपया को समाज के उत्थान के लिए आपने खर्च कर दिया, इस 900 करोड़ रुपया को आप अपना जागीर नहीं मान रहे हैं, अमानतदार मान रहे हैं, तो ये पैसा आपने किसको दिया? आपके साथ जो वर्कर है आपने उसको शेयर दे दिया, आपने अस्पताल बना दिया। तो इस पैसा से क्या होगा? समाज एक इगैलिटेरियन समाज बन जाएगा। समाज में क्या हो जाएगा? बराबरी आ जाएगा। जब समाज में बराबरी आ जाएगा तब क्या हो जाएगा? समाज में पीस आ जाएगा, समाज में हारमोनी आ जाएगा, जो कि समाज के लिए बहुत जरूरी है। अब जब आप ऐसा कर देंगे तो क्या हो जाएगा? Upliftment of the human. अब ध्यान से देखिए, गांधी जी क्या कह रहे हैं, जब इस पैसे को बोल रहे हैं कि समाज के उत्थान में लगाएगा तो समाज में क्या हो जाएगा? इगैलिटेरियन सोसाइटी हो जाएगा। जब इगैलिटेरियन समाज में सोसाइटी हो जाएगा तो कोई बड़ा नहीं रहेगा, कोई छोटा नहीं रहेगा, तो समाज में क्या हो जाएगा? समाज में शांति कायम हो जाएगा, समाज में पीस आ जाएगा। बहुत महत्वपूर्ण चीज आपको बता रहे हैं। पर इससे और क्या होगा? जब इस पैसे को समाज के उत्थान के लिए खर्च करेंगे तो समाज में क्या होगा? अपलिफ्टमेंट ऑफ ह्यूमन लाइफ हो जाएगा। ठीक है, upliftment of the human life हो जाएगा। जब आप इस समाज को आप इसको मानते हैं कि जो वर्कर है, आप इसमें कह रहे हैं कि तुम वर्कर भी पार्टिसिपेट करेगा डिसीजन मेकिंग में, वर्कर को हम शेयर होल्डर बना देंगे। जब ऐसा आप करेंगे तो समाज में आप क्या कर रहे हैं? समाज में जो वर्कर है उसको आप डिग्निटी प्रदान कर रहे हैं, मतलब डिग्निटी ऑफ लेबर को आप मेंटेन कर रहे हैं Trusteeship Model के द्वारा। जब आप समाज में ऐसा काम करेंगे तो ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट है, जो ये रिसोर्स वो रिसोर्स, इसको हमेशा ये चाहिए वो चाहिए, अगर वो Trusteeship Model को फॉलो करेगा तो क्या होगा? जब उस Trusteeship Model को फॉलो करेगा तो समाज में sustainable use of the resource हो जाएगा। क्यों sustainable use of the resource हो जाएगा? वो हाई अकूत संपत्ति बनाने के चक्कर में नहीं रहेगा, क्योंकि पता है जब वो अकूत संपत्ति हम बनाएंगे इसको तो समाज में ही बांटना है, तो सस्टेनेबल यूज ऑफ रिसोर्स हो जाएगा। तो ये सब बेनिफिट ऑफ किसके हैं? Trusteeship Model के बेनिफिट हैं। आज आप देखिए कि समाज में नेचुरल रिसोर्स का क्या हो रहा है, उसको आप कितना यूज कर रहे हैं, कितना मिसयूज कर रहे हैं, अकूत संपत्ति अपना रहे हैं। अगर आप Gandhian Ideology को फॉलो करेंगे तो समाज में पैसे के लिए होड़ ही खत्म हो जाएगा, क्योंकि इंडस्ट्रियलिस्ट को पता है कि इस पर समाज का हक है, समाज का अधिकार है। अगर आपसे पूछे कि what are the components और what are the properties, what are the characteristic feature of the Trusteeship Model, तो गांधी जी के बारे में कहा जाता है कि he is the populist economist, है ना।
गजब का अगर इस तरह की अगर आप बात करेंगे तो जनता में आप क्या हो जाएंगे, बहुत पॉपुलर हो जाएंगे। तो इनको कहा जाता है कि एक पॉपुलिस्ट अर्थशास्त्री हैं गांधी जी। तो कहने का मतलब है एक पॉपुलिस्ट अर्थशास्त्री के रूप में गांधी जी क्या कह रहे हैं, वो वॉलंटरी सोशलिज्म की बात करते हैं। मतलब सोशलिज्म तो स्थापित कर रहे हैं पर बंदूक की नोक से स्थापित नहीं कर रहे हैं, हृदय परिवर्तन से कर रहे हैं। इसलिए वो कंपोनेंट क्या है, वॉलंटरी सोशलिज्म की बात करता है, स्वैच्छिक सोशलिज्म की बात करते हैं गांधी जी Trusteeship Model से। गांधी जी Trusteeship Model में किस टूल का इस्तेमाल कर रहे हैं, वायलेंस का इस्तेमाल कर रहे हैं कि क्या का इस्तेमाल कर रहे हैं? गांधी जी अहिंसा की बात कर रहे हैं, हृदय परिवर्तन करने की बात कर रहे हैं उद्योगपतियों का। गांधी जी किस चीज की बात कर रहे हैं उद्योगपति को? Trusteeship Model का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है अपरिग्रह। अपरिग्रह ही तो कर रहे हैं, जिसको अंग्रेजी में नन पोजेशन बोलते हैं। गांधी जी बोलते हैं सब मोह माया चक्का चक्कर छोड़ो कि ज्यादा संपत्ति कर अर्जित कर ले। Non possession is an striking feature of trusteeship model. Gandhi ji क्या कहते हैं? गांधी जी ह्यूमन डिग्निटी की बात कर रहे हैं। ह्यूमन डिग्निटी का मतलब क्या हुआ? गांधी जी कहते हैं कि ये जो मॉडल है ट्रस्टीशिप का मॉडल, ये फिलेंथ्रोपिक मॉडल नहीं है। फिलेंथ्रोपी में क्या होता है? गांधी जी कहते हैं कि फिलेंथ्रोपी में क्या है, आज Bill and Melinda Gates Foundation को मन है कि आज वैक्सीन में खर्चा करेगा तो खर्चा करेगा, नहीं मन है तो नहीं करेगा। आज उसका मन है कि एड्स में खर्चा करेगा तो करेगा, आप उसको फोर्स नहीं कर सकते हैं। गांधी जी का जो Trusteeship Model है ये फिलेंथ्रोपिक मॉडल नहीं है, it is a right based model. ये अधिकार बेस्ड मॉडल है। क्यों अधिकार बेस्ड मॉडल है? क्योंकि गांधी जी कहते हैं कि ये पूरा संपत्ति पर अधिकार किसका है? भगवान का है। भगवान ने समाज को क्या बनाया? इगैलिटेरियन समाज को बनाया। समाज की व्यवस्था इस तरह की है कि कुछ लोगों के पास अकूत संपत्ति आ गई है। तो गांधी जी का जो मॉडल है फिलेंथ्रोपिक मॉडल नहीं है, it is a right based model. अधिकार है समाज के लोगों का, उस पर अधिकार है। ये जो संपत्ति इकट्ठा हुआ है वो समाज का संपत्ति था, समाज के स्ट्रक्चर के कारण वो कुछ लोगों के पास एकत्रित हो गया है, कंसंट्रेट हो गया है। यही गांधीयन मॉडल है, यही गांधी जी का Trusteeship Model है। कुछ लोग ये कहेंगे कि जो अभी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी चलता है, जिसके परसेंट उद्योग, जिसके लिए आप उद्योगपतियों के प्रॉफिट पर टैक्स मारते हैं, it is very close to the Gandhian model of the trusteeship. Gandhian model पे बहुत बेस्ट है, पर मैं इससे असहमत हूं। आप सहमत हो सकते हैं, असहमत हो सकते हैं। गांधी जी का मॉडल क्या है? गांधी जी का मॉडल क्या है? वॉलंटरली बेस्ड है, ऐच्छिक है। पर ये जब आप सीएसआर को लगा रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं? गांधी जी बोल रहे हैं, गांधी जी के खिलाफ आप फोर्सफुली लगा रहे हैं, वो फोर्स के हिसाब से लगा रहे हैं, ये मेरा मानना है। पर जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के समर्थक हैं, कह-, उनका कहना है कि गांधी जी तो ये कहते हैं कि अगर हृदय परिवर्तन नहीं होता है तो सरकार इसमें इंक्रोच कर जाए। सरकार कैसे इंक्रोच करेगी? गांधी जी कहते हैं जब सरकार इंक्रोच करेगी तो कानून लेकर आएगी। तो कुछ लोगों जो इसके सप-, सपोर्टर हैं कहते हैं कि corporate social responsibility Gandhian model of trusteeship को फॉलो कर रहा है, और सरकार इसको जबरदस्ती इसलिए लगा रही क्योंकि गांधी जी कहते हैं कि आप जबरदस्ती लगा सकते हैं। अब हमने आपको समझा दिया, अब हम आंसर का स्ट्रक्चरिंग आपके सामने करेंगे। अब आप देखिए कि कैसे इसका स्ट्रक्चरिंग करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है यार, इससे एकदम क्वेश्चन पूछना ही पूछना है। हम एग्जाम में होते तो क्या लिखते, Gandhian Ideology पे मेरा फिक्स्ड है। जैसे हम लिखते कि Gandhi ji trusteeship model is an indigenous, मतलब एकदम खुदरंग है, उसका एक अपना रंग है, रंग है, हमने कहीं से चोरी नहीं किया है। It is an indigenous and innovative, क्रांतिकारी भी है, innovative model of ownership and management of industries. हम देखिए डिस्क्लेमर फिर दे रहे हैं, हमसे अच्छा आंसर लिख सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। इस मॉडल में गांधी जी क्या कहते हैं, in this model, in this model owners of industries और for that matter any business, owners of industries और बिजनेस और organisation are to consider their wealth, are to, जो आपको समझाए हैं वही लिख रहे हैं, are to consider their wealth belonging to God and society. यही तो हम आपको बताए, बिलोंगिंग टू गॉड और सोसाइटी, ठीक है, समाज को बिलोंग करता है, and not as their personal property, है ना, and not as their personal. Gandhi ji के Trusteeship Model में यह है कि आप इस संपत्ति को अपने आने वाले पीढ़ी को ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। ये नहीं कि अंबानी, मुकेश अंबानी का बेटा जो एक हज़ार करोड़ का मालिक है तो मुकेश अंबानी का बेटा हो जाएगा, नहीं, उस पर अधिकार समाज का है। अब हम थोड़ा सा और लिखना चाहेंगे कि the genesis of this model, इसका जेनेसिस कहाँ है, गांधी जी को इंस्पिरेशन कहाँ से मिला। The genesis of this model और the genesis of this philosophy और ऑफ दिस मॉडल की जगह फिलोसफी लिख ज़्यादा अच्छा लगेगा ना। द, एक सेकंड हमको पढ़ने दीजिए, ठीक चल रहा है ना, कि in this model owner of industry और organisation are to consider their wealth belonging to the God और society not as their personal property. The genesis of this model और the philosophy, philosophy lies in the religious book, lies in, पूरा लिखिएगा आप, religious books like Bhagavad Gita, Quran, Bhagavad Gita, गांधी जी बहुत बड़े समर्थक हैं रिलीजियस बुक के, कुरान, बाइबल एक्सेट्रा। हमने एक सिंपल सा लिखा, आप और भी लिख सकते हैं, बहुत तरह का तरीका का लिखा जा सकता है। तो हम ऐसे लिख के आगे निकल जाते। इंट्रोडक्शन को लेंदी नहीं रखना है, इंट्रोडक्शन को थोड़ा सा क्रिस्प रखना है, शॉर्ट रखना है, गागर में सागर भरने की कोशिश करना है। अब हम बॉडी में घुसेंगे कि हम बॉडी में क्या करते हैं। अगर हम आपके जगह रहते तो हम बॉडी में हम लिखते कि बॉडी में कुछ ना कुछ तो लिखना होगा कि बॉडी में क्या है। देखिए मेरे पास अभी बहुत पॉइंट नहीं है तो हम स्क्वायर वाला फॉर्मेट में चले जाते। Component of the trusteeship model क्या है, हम आपको बताएं कि component of the trusteeship model क्या है। वॉलंटरी सोशलिज्म है, ऐच्छिक स्वैच्छिक सोशलिज्म की गांधी जी बात कर रहे हैं। क्यों बोल रहे हैं कि फोर्स का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, हृदय परिवर्तन की बात कर रहे हैं। तो voluntary socialism is a important component of the trusteeship model. अब बताइए कि गांधी जी के इस मॉडल में अहिंसा का स्थान है कि नहीं? बिल्कुल अहिंसा का स्थान है। गांधी जी क्या कर रहे हैं? हृदय परिवर्तन की बात कर रहे हैं। गांधी जी के इस मॉडल में क्या है, कोर आइडिया क्या है? उद्योगपति क्या करेगा? अपरिग्रह, नन पोजिशन। उसमें यह भावना जगाना होगा कि जितना तुम्हारा काम का है उतना रखो, बाकी समाज कल्याण के लिए दे दो, समाज के उत्थान के लिए दे दो, जो वर्कर काम कर रहा है उसको शेयर होल्डर बना दो। ठीक है, इस मॉडल का एक और इंपॉर्टेंट कंपोनेंट क्या है? Human dignity. जब आप वर्कर को इतना इज्जत देंगे तो वर्कर का डिग्निटी बढ़ेगा, वर्कर को आप मनुष्य समझेंगे, वर्कर को आप अपना शेयर होल्डर समझेंगे, स्टेक होल्डर समझेंगे, तो ह्यूमन डिग्निटी भी इसका एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। चार पॉइंट लिखे, थोड़ा थोड़ा दो दो लाइन में एक्सप्लेन किए। अब हम आगे बढ़ेंगे। अब हम बताएंगे कि जो Trusteeship Model है इसका बेनिफिट क्या है। Trusteeship Model का बेनिफिट तो दुनिया भर का है, अभी हम आपको बताएं दुनिया भर का बेनिफिट। एक सेकेंड, ठीक है, देखिए क्या बेनिफिट है Trusteeship Model का। समाज में कैसा समाज बनेगा? इनइक्वल समाज बनेगा कि इगैलिटेरियन समाज बनेगा? ऐसा समाज का निर्माण होगा जहां पर सब कोई बराबर है, तो इगैलिटेरियन सोसाइटी बन जाएगा। समाज में जब इगैलिटेरियन सोसाइटी बनेगा तो समाज में क्या होगा? पीस होगा, हार्मनी होगा, शांति होगा। ये एक बेनिफिट है Trusteeship Model का, है ना। इतना लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, अमीर गरीब की लड़ाई नहीं होगी, तो बहुत अच्छी बात है। Enrichment, upliftment and the enrichment of the human life होगा कि नहीं? जीवन का पद्धति सुधरेगा कि नहीं? आप गरीब को भी आप उसका स्टेक होल्डर बनाएंगे। Upliftment and enrichment of the human life, एक जनरल आदमी का जीवन चरित्र का निर्माण होगा। Upliftment and the enrichment of human life. अभी आप देखिए, अगर सरकारी ड्राइवर है, एसडीएम साहब का ड्राइवर का तनख्वाह कितना होगा? सत्तर हजार रुपया होगा, उसका इज्जत है। और एक सिंपल आप ड्राइवर रख रहे हो उसको पंद्रह हजार रुपया देंगे, तो enrichment of the human life यहाँ पर ज़्यादा है, है ना। तो इस तरह से आप उसको रिलेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं? डिग्निटी ऑफ लेबर होगा, जो लेबर है उसका डिग्निफाइड लाइफ जिएगा, तो डिग्निटी ऑफ लेबर रहेगा। और क्या रहेगा? सस्टेनेबल कम्युनिटी, सस्टेनेबल जो सस्टेनेबल हम इसको लिख सकते हैं कि सस्टेनेबल कंजम्पशन, है ना। अब उद्योगपति पैसा हाई पैसा हाई पैसा हाई तौबा नहीं करेगा, सस्टेनेबल कंजम्पशन रहेगा। जब सस्टेनेबल कंजम्पशन रहेगा तो क्या रहेगा, इको फ्रेंडली चीज़ें रहेंगी। समाज में जितना ग्लोबल वार्मिंग वगैरह हो रहा है, ये कर लो वो कर लो, तो उसका भी इम्पैक्ट कम पड़ेगा, है ना। तो आप सस्टेनेबली चीज़ों को कंज्यूम करेंगे। तो इस तरह से हम पांच बेनिफिट लिख के आगे निकल जाएंगे। बाकी आप और लिख सकते हैं, आपको मॉडल आंसर भी दे देंगे, उसमें आप देख लीजिएगा। अब हम क्या करेंगे कि कंक्लूजन को करेंगे, थोड़ा सा हम शॉर्ट करने की कोशिश करते हैं। कंक्लूजन क्या करेंगे, देखिए कंक्लूजन में हमेशा कोशिश करिए कि हम कुछ वे फॉरवर्ड लिख सकते हैं क्या। हम कंक्लूजन को हमेशा पॉजिटिव डायरेक्शन पे एंड करेंगे कि नहीं Trusteeship Model बहुत अच्छा मॉडल है, इसका आप यहाँ पर प्रयोग करेंगे। नेगेटिव कभी मत दीजिए। अगर कुछ आप वे फॉरवर्ड दे, दे दिए, उपाय दे दिए तो बहुत अच्छा होगा। देखिए हम क्या रहते तो क्या लिखते, हम क्या उपाय देते, हम लिखते कि इन प्रेजेंट सिनेरियो, आज आजकल के समाज में इन प्रेजेंट सिनेरियो, ठीक है, in present scenario of competitiveness, of competitiveness and cut throat competition, ठीक है, एंड हम देखिए सब शॉर्ट लिखते जाना है, आप बड़ा लिखिएगा। In the present scenario of the competitiveness and cut throat competition, Gandhi ji trusteeship model, Gandhi ji trusteeship model may look as an utopian scheme. देखिए मेरा बड़ा फेवरेट वर्ड है, may look as an utopian scheme, ठीक है, गूगल करिए क्या होता है यूटोपियन स्कीम, ठीक है। In present scenario of the competitiveness and cut throat competition, Gandhi ji trusteeship model may look as an utopian scheme, but अब हम सलाह दे रहे हैं, देखिए अब हम सलाह देना स्टार्ट करेंगे, but with a strong cooperative sector, cooperative sector में क्या होता है, ज्वाइंट ऑनरशिप होता है। अब हम देखिए कोऑपरेटिव सेक्टर को लेकर आगे, but with a strong cooperative sector and public sector, सरकारी कंपनी जो पीएसयू है, NTPC and public sector, but with a strong cooperative sector and public sector with a small community ownership. अब आप देखिए, with a small community ownership, with a small community ownership, Gandhi ji trusteeship model, Gandhi ji trusteeship model can be panacea. Panacea मतलब क्या होता है, रामबाण। ये सब वर्ड को कभी कभी इस्तेमाल कर देना है। देखिए कंक्लूजन पे ही नंबर देगा, लास्ट में आदमी ऊपर से पढ़ते आ रहा है कंक्लूजन, उसको अच्छा लगा तो आधा नंबर भी बढ़ा दिया तो काम हो गया, ठीक है। Gandhi with a small community ownership, Gandhi ji trusteeship model can be panacea for the socio economic issues like inequality. अब हम इसको लिख के अपना एंड कर देंगे। आप अलग तरीके से भी कंक्लूजन में जा सकते हैं, आपको पूरा अधिकार है। हम रहते तो ऐसे करते। तो इस तरह से कुछ वर्ड को भी ध्यान में रखना है, इस्तेमाल करना है। Umbilical relationship, utopian scheme, panacea मतलब रामबाण, ठीक है। अगर हमको कुछ लिखना है कि सब कुछ अच्छा चल रहा है तो हम उसको इस्तेमाल थोड़ा सा एक अच्छा वर्ड कर देंगे, hunky dory. Everything is not hunky dory in the economy. हम कहेंगे कि it is not run of the mill affair, ठीक है, तो मतलब जनरल चीज़ नहीं है, it is not a run of the mill affair. तो थोड़ा सा इस तरह का भी वर्ड का भी इस्तेमाल आप करेंगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और लिखते लिखते याद हो जाएगा, है ना। तो कुछ इंट्रो हम लोग को बना लेना है, कुछ।